आज मैं आपके लिए चावल का बिल्कुल नया नाश्ते की रेसिपी लेकर आई हूँ। साथ में मैं आपको सेव की चटनी भी बनाना बताऊँगी। ये दोनों बहुत ही यूनिक रेसिपीज़ है, आपने इन्हें कभी नहीं बनाया होगा। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने एक कटोरी चावल का आटा लिया है, एक चम्मच रेड चिली फ्लेक्स, आधा चम्मच ज़ीरा, स्वाद अनुसार नमक, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, दो उबले हुए आलू लेंगे, दो इंच अदरक को बारीक चॉप कर लेंगे, दो से तीन हरी मिर्चियों को भी बारीक चॉप कर लेंगे और थोड़ा सा हरा धनिया लेंगे। अब एक कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल डालिए और इसमें आधा चम्मच ज़ीरा डालिए। जब ज़ीरा इसमें अच्छी तरीके से कड़कने लगे तब हम इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ करी पत्ता डालेंगे। दो से तीन हरी मिर्चियों को बारीक कट कर कर डालेंगे और दो इंच अदरक के टुकड़े को थोड़ा सा कद्दूकस कर कर या बारीक बारीक चॉप कर कर डालेंगे। तो देखिए इन सबको इस तरीके से फ्राई करने के बाद अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। पानी की मेजरमेंट आपको ठीक से लेनी है। मैं इसमें डेढ़ कटोरी पानी डाल रही हूँ, यानी कि वन एंड हाफ़ कप। तो जिस कटोरी से आप पानी मेजर कर रहे हैं उसी से हम चावल का आटा भी मेजर करेंगे। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक, एक चम्मच रेड चिली फ्लेक्स और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं, बनाना इन्हें बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है। अब जो आलूओं को हमने उबाल कर रखा था उन्हें अच्छी तरीके से मैश कर लेंगे और इसी में ऐड कर देंगे। आलू डालने से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, तो आप इसमें आलू को स्किप मत करिए। तो आलू डालने के बाद इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स करिए और इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालिए। अब थोड़ा थोड़ा कर कर चावल का आटा डालिए। चावल के आटे की मेजरमेंट भी आपको ठीक से लेनी है। जिस एक कटोरी से आपने चावल के आटे को मेजर किया है उसी कटोरी से डेढ़ कप पानी इसमें लगेगा। अगर आप इसमें पानी की मेजरमेंट ठीक से लेंगे तभी आपके ये वड़े अच्छे बनेंगे। तो अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे और इन्हें हल्का सा ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये हल्के से ठंडे हो जाएंगे तब हम इन्हें अच्छी तरीके से गूंद कर इनका एक डो बना लेंगे। आप चाहो तो इन्हीं के पराठे भी बना सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको सिर्फ एक कटोरी पानी ही इस्तेमाल करना है। तो देखिए मैंने इस तरीके के इनके बॉल्स बना लिए हैं। अब हम इसमें बीच में होल देकर इन्हें मेदू वड़ों का शेप दे देंगे इस तरीके से। ये बनाने में बहुत ही आसान है, आपको कोई भी झंझट नहीं होगी। तो अब हम इन्हें फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए तेल को मीडियम गरम करना है। अब इसमें एक एक मेदू वड़ा डालते जाइए और इनका अच्छा सा कलर आने तक इन्हें फ्राई करिए। हम इन्हें मीडियम टू हाई फ्लेम पर अच्छा कलर आने तक फ्राई करेंगे, जिससे ये बाहर से भी अच्छे से क्रिस्पी हो जाएंगे और अंदर से भी अच्छे से पक जाएंगे। तो इसी तरीके से हम बाकी के सारे वड़ों को भी फ्राई कर लेंगे। इन्हें बनाते टाइम बस आप मेजरमेंट का ख्याल रखिए, बाकी इन्हें बनाना बहुत ही आसान है। वड़ों के लिए हम एक कटोरी चावल के लिए डेढ़ कप पानी लेंगे और अगर आप इनका पराठा बनाएंगे तो एक कटोरी चावल के लिए एक कटोरी ही पानी लगेगा। और इन्हें फ्राई करते टाइम हमें फ्लेम को मीडियम टू हाई पर रखना है। तो इन सारी चीज़ों को अगर आप अच्छी तरीके से फॉलो करेंगे तो ये बहुत ही टेस्टी बनेंगे। तो देखिए अब हमारा ये नाश्ता तैयार है। मैं इसके साथ सर्व करने के लिए आपको एक चटनी की रेसिपी बताऊंगी जो इसके कॉम्बिनेशन से बहुत ही बढ़िया लगेगी। तो हम इसके लिए बहुत ही यूनिक सेव की चटनी बनाएंगे। तो मैंने यहाँ पर थोड़ी सी बारीक सेव ली है और इसमें थोड़ा सा खोपरा डालेंगे, लगभग 20 ग्राम के करीब। इन्हें लगभग 30 सेकंड तक हमें ड्राई रोस्ट करना है, ज़्यादा ड्राई रोस्ट भी नहीं करना है।
अब उसी पैन में तीन से चार हरी मिर्चियाँ और चार लहसुन की कलियाँ डालेंगे। इसमें बस एक छोटी चम्मच तेल को स्प्रिंकल करेंगे और इसमें आधा चम्मच ज़ीरा डालेंगे। तो इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से फ्राई करने के बाद इसे भी सेव में ऐड कर देंगे। अब इन सारी चीज़ों को हमें ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे। ये चटनी बहुत ही जल्दी बन जाती है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। अब इसमें स्वाद अनुसार या एक चौथाई चम्मच नमक डालेंगे। और चटनी में खट्टे और चटपटे फ्लेवर के लिए मैं इसमें आधा नींबू का रस भी ऐड कर रही हूँ। तो पहले हम इन्हें ड्राई ग्राइंड कर लेंगे, फिर इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसे वापस से बारीक ग्राइंड कर लेंगे। तो देखिए अब हमारी सेव की बहुत ही यूनिक चटनी तैयार है। आप इसे इस चावल के नाश्ते के अलावा इडली, डोसा या कोई भी वड़े के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो देखिए ये दोनों बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने हैं, आप इन्हें इसी तरीके से ज़रूर ट्राई कर कर देखिए। देखिए बहुत ही कम बजट में बन जाते हैं, किसी को ये पता ही नहीं लगेगा कि ये चावल के बने हैं। देखिए ये बाहर से भी कितने ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं और अंदर से भी बहुत अच्छी तरीके से पके हैं। तो आप इन्हें ज़रूर ट्राई करिए। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।